दिली एंजियार में लगतार ठंड पड़ रही है और पूरी जनवरी लोगों को ठंड से निजात नहीं मिली लेकिन कई दिनों के बाद शनिवार को गड़ाके की धूप निकली इसके बाद लोगों को ठंड से कुछ राहत मिलती जरूर दिखी है इसी बीच मौसम में भागने चेतावनी जारी की है कि 27 जनवरी यानि शनिवार को एक वेस्टन डिस्टबेंस सक्रिये हुआ है जिसकी वज़ा से फर्वरी के पहले हफते में पहाडों पर हल्की बरफारी और भारी बारिश होने की संभावना बन रही है और इसी वज़ा से दिल्ली में एक बार फिर अने वाले कई दिनों में दिल्ली में दोपहर में 21-22 दिगर अपमान रह सकता है दिल्ली में आम जनता ठंड के अटैक से परिशान नजर आ रही है दिल्ली की आम जनता का रविबार सुभार क्या कुछ कहना है सुन लेते हैं कि सर्दी तो बहुत ज्यादा है पहले के मकाबले थोड़ा कम हुआ है लेकिन अभी भी है बहुत कोहरा तो आप खुद ही देख रहे हैं क्या है वो थोड़ा ही कुछ कम लग रहा है बाकि है तो पहले जैसा ही कि अधिक्कत तो बहुत है ना अभी मैंने स्वेटर यह सब प पहले के रखाऊ है हाथ पैर तो पुरा ठंडे हो गए है हाथ तो फिर भी जेब में पैर का तो और आले सर्थ मैं तो अभी हैंसे अपना जोर बाक्स अपना काम करके घर के साइड जा रहा था सर्दी तो पहले से काम है लेकिन हाथ वाथ इतने गल रहे है कि बाइक रोकनी पढ़ गई है मुझे कोरा तो हलका फुलका है लेकिन ठंड है ठंड अभी गई नहीं है कपड़े पहने के हाथ गल रहे हैं तो इसलिए मैंने बाइक भी रोग दिया और थोड़ा रेस्ट कर रहा हूं ज्यादा ठंड साजी तो और तीन-चार दिन से ठंड और ज्यादा मुझे मिभाग ने इस बात की भी चेताब नीती है कि ठंड एक बार फिर दिल्ली में वापशी करेगी शनिवार को अधिक्तम तापमान 20.6 डिग्री सेल्सियस और नियूंतम तापमान 4.4 डिग्री सेल्सियस दर्श किया गया था 28-31 जन्वरी तक अधिक्तम तापमान 22 डिग्री और इसके अलावा नियूंतम तापमान 6-9 डिग्री दर्श करेजाने की संभावना है